नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका quick learning GK trick channel में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे हरियाणा के जिलों के special नाम। देखिए, हरियाणा के 22 जिले हैं और एक जिले, हर एक जिले को किसी न किसी उपनाम से, special नाम से बुलाया जाता है। तो वो क्या है इस वीडियो में हम पढ़ेंगे, बहुत ईजी है, आप इसको ध्यान से देखिएगा। देखिए, जैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि रेवाड़ी है, रेवाड़ी को क्या बोलते हैं या पीतल नगरी किसको बोलते हैं, तो पीतल नगरी जो है वो रेवाड़ी को बोलते हैं। इसी टाइप से जो है हर एक जिले का अपना कुछ special नाम है जिसके बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। इससे पहले मैं शुरू करूँ, आपको बता देना चाहती हूँ, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसके लिए आपको क्या करना है, वीडियो के नीचे आपको इस टाइप का सब्सक्राइब का आइकन दिखेगा, जिस पर जाइए, क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए पढ़ते हैं हरियाणा के जिलों के special नाम क्या क्या है उनके बारे में। सबसे पहले हमारे पास आता है बुनकरों की नगरी किसे कहा जाता है, तो वो है पानीपत। देखिए, सब जानते हैं हरियाणा में जहाँ भी कंबल चदरें इनकी बात होती है तो वो पानीपत का नाम आता है। सब लोग यहाँ से ही खरीदते हैं। यहाँ पे जो है बहुत अच्छे बुनकर हैं, बहुत सारी जो है कंबल चदरें जो है वो इनकी मार्केट है और बनाई जाती हैं, तो इसीलिए जो है वो बुनकरों की नगरी पानीपत को हम बोलते हैं। उसके बाद आता है इस्पात नगरी किसको बोलते हैं, इस्पात नगरी किसे कहा जाता है, तो वो हिसार। देखिए, हिसार में जो है ओपी जिंदल ने इस्पात का टाटा स्टील जो है वो, सॉरी इस्पात का कारखाना जो यहाँ पे लगाया था, तो वो इसी वजह से जो है जिंदल स्टील के नाम से है। मैंने सॉरी गलती से टाटा स्टील बोला है, तो इस जो जिंदल स्टील जो है वो हिसार में जो है ओपी जिंदल ने लगाई थी, इसी वजह से इसको इस्पात नगरी के नाम से जाना जाता है, जो कि बहुत बड़ी कंपनी है स्टील की। उसके बाद आता है पीतल नगरी किसे कहा जाता है। पीतल नगरी जो है वो रेवाड़ी को कहा जाता है, क्योंकि रेवाड़ी जो है वो बर्तनों के लिए फेमस है। यहाँ पे बहुत सारी जो है पीतल स्टील के जो बर्तन हैं वो रेवाड़ी से जो है काफ़ी लोग हरियाणा में खरीदते हैं। उसके बाद आता है औद्योगिक नगरी किसे कहा जाता है। औद्योगिक नगरी जो है वो फरीदाबाद को कहा जाता है। देखिए, फरीदाबाद में बहुत सारी पुरानी और बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, जैसे कि एस्कोट है, इम्पीरियल है, जे ओ जे सी बी है, और भी बहुत सारी कंपनी हैं बड़ी बड़ी जो यहाँ पे ऑटोमोबाइल्स कंपनी हैं जो फरीदाबाद में हैं, इसीलिए इसको औद्योगिक नगरी के नाम से जाना जाता है। उसके बाद आता है वैज्ञानिक नगरी। वैज्ञानिक नगरी किसे कहा जाता है, तो वो अम्बाला में। यहाँ पे भी बहुत सारी जो है वो वैज्ञानिक उपकरण जो है वो मिलते हैं। उसके बाद आता है साइबर सिटी। साइबर सिटी किसे कहा जाता है, तो वह है गुड़गांव। गुड़गांव को जो है साइबर सिटी का हब माना जाता है। यहाँ पे बहुत सारी जो है कंपनियां हैं, काफ़ी कुछ दिनों से पिछले तो काफ़ी डेवलप हुआ है गुड़गांव। यहाँ पे बहुत सारी कंपनियां हैं बड़ी बड़ी और IT कंपनियां हैं, उनके जो ऑफिसेज हैं, बा, बाकी भी और ऑटोमोबाइल्स हैं, मार्केटिंग कैसे भी कंपनियां हैं, सबके ऑफिस जो है यहाँ पे हैं गुड़गांव में, और काफ़ी बड़ी बड़ी कंपनियां भी हैं। तो इसीलिए जो है इसको गुड़गांव को साइबर सिटी के नाम से जाना जाता है हरियाणा में। उसके बाद आता है पेपर सिटी। पेपर सिटी किसे कहा जाता है, तो वह यमुनानगर। यमुनानगर में जो है पेपर का कारखाना है।
इसीलिए जो है यमुनानगर को पेपर सिटी के नाम से जाना जाता है। फिर आता है शुगर सिटी किसे कहा जाता है। शुगर सिटी जो है वो पलवल और रोहतक को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी मात्रा में जो है वो गन्ना उगाया जाता है और शुगर मिल भी है, इसी वजह से इसको शुगर सिटी के नाम से जाना जाता है। उसके बाद आती है धर्म नगरी किसे कहा जाता है। धर्म नगरी जो है वो कुरुक्षेत्र को कहा जाता है। देखिए सबको पता है यहाँ पे गीता का उपदेश दिया था श्री कृष्ण ने हाँ, अर्जुन को, इसीलिए जो है इसको धर्म नगरी के, और काफ़ी सारी जो है धार्मिक स्थल भी हैं यहाँ पे, इसीलिए इसको धर्म नगरी के नाम से जाना जाता है। फिर आती है दूध नगरी किसे कहा जाता है। दूध नगरी जो है वो जींद को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी उत्तम नस्ल की जो भैंसें गायें हैं वो मिलती हैं और दूध का उत्पादन जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए इसको दूध नगरी के नाम से जाना जाता है। फिर आती है कॉटन सिटी किसे कहा जाता है। कॉटन सिटी जो है वो पलवल को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे भी कपास जो है वो काफ़ी मात्रा में उगाई जाती है। आ, उसके बाद आती है शहीदों की नगरी। शहीदों की नगरी किसे कहा जाता है? झज्जर। झज्जर में देखिए काफ़ी लोग जो है वो आ, आर्मी में है, मोस्टली लोग जहाँ पे सैनिक हैं, इसी वजह से यहाँ पे शहीदों की नगरी जो है वो झज्जर को कहा जाता है। उसके बाद देखिए करण नगरी किसे कहा जाता है। करण नगरी जो है वो करनाल को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे करण लेक है, एक करण झील है जिसके नाम जो एक है उसकी वजह से इसका नाम करनाल है, तो इसीलिए इसको करण नगरी बोला जाता है। उसके बाद आता है संतों की नगरी किसे कहा जाता है। संतों की नगरी जो है वो सिरसा को कहा जाता है। देखिए डेरा सच्चा सौदा भी है यहाँ पे का, इसके जो पुराने गुरु हुए हैं बहुत संत अच्छे हुए हैं वो, इसकी वजह से जो है यहाँ पे संतों की नगरी जो है वो सिरसा को बोला जाता है। उसके बाद आता है वन नगरी किसे कहा जाता है। वन नगरी जो है वो सिरसा को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत काफ़ी मात्रा में जो है वन यहाँ पे मिलते हैं। उसके बाद आता है काशी। हरियाणा का काशी जो है वो भिवानी को बोला जाता है, ये आपने याद रखना है। हरियाणा का जो काशी है वो भिवानी को कहा जाता है, और छोटी काशी का जहाँ पे नाम आता है तो वहाँ पे हमने कैथल को याद रखना है, तो कैथल को हम छोटी काशी के नाम से भी जानते हैं। और कपिस्थल नगरी भी हम कैथल को बोलते हैं। देखिए कपिस्थल, कपिस्थल और कैथल दोनों सेम है, तो इसका आप याद आसानी से याद रख सकते हैं। फिर आता है बीरबल नगरी किसे कहा जाता है। बीरबल नगरी जो है वो नारनौल को कहा जाता है, बीरबल नारनौल, ठीक है, ये आपने याद रखना है। फिर आता है गुलाबी नगरी किसे कहा जाता है। गुलाबी नगरी जो है वो फतेहाबाद को कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद आता है महाभारत कालीन स्वर्णप्रस्थ नगरी किसे कहा जाता है, तो वो सोनीपत को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो पांडव हैं वो सोनीपत में आए थे, कुछ समय के लिए वो यहाँ पे रुके थे जब उनको वनवास जब दिया गया था, तो ये महाभारत कालीन स्वर्णप्रस्थ नगरी जो है वो सोनीपत को बोलते हैं। उसके बाद है हरियाणा का हृदय किसे बोलते हैं? हरियाणा का हृदय जो है वो जींद को बोलते हैं, मतलब हृदय मतलब जान है, जिसमें जान मतलब जींद, जीन्स और जान एक जैसे आपको याद करने में इजी रहेगा। तो हरियाणा का हृदय जो है वो चीन को, जींद को बोलते हैं। उसके बाद लास्ट हमारे पास है चावल का कटोरा किसे कहा जाता है? तो चावल का कटोरा जो है वो सोनीपत को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे धान काफ़ी मात्रा में होता है। चावल का उत्पादन जो है वो सोनीपत में बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए इसको चावल के कटोरे के नाम से भी जाना जाता है। तो ये थी इस वीडियो में मैंने आपको बताया हरियाणा के कुछ ज़िले और उनके उपनाम, special नामों के बारे में। तो उम्मीद है आपको ये पसंद आई होगी। तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, thank you so much.